दोस्तों गर आप भी अपने सेविंग अकाउंट ओपन करने की सोच रहे हैं लेकिन आप यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि आप अपने सेविंग अकाउंट गवर्मेंट बैंग में ओपन करें या फिर आप किसी प्राइवेट बैंग में जाकर अपना दो में अकाउंट ओपन करने पर ज्यादा सर्विसेज मिलती हैं और कौन सा बैंग आप से ज्यादा चार्जिस लेता है और किस में में आपको यहाँ पर जो अच्छी सर्विसेज के नाम पर प्र प्री अप्रूट परसनल लोन, क्रेडिट कार्ड एंड कार लोन, हाउस लोन य जो यहाँ पर बहुत जादा कन्फ्यूज रहते हैं कि हमें यहाँ पर बैटर सर्विसेज किस बैंग में देखने के लिए मिल सकती हैं तो दोस्तो हम यहाँ पर गवर्मेंट बैंग में एक बैंग को सेलेक्ट करेंगे जो होगा यार SBA Bank और प्रेविट सेक्टर में एक यह देखने के लिए मिल जाती है और आपको यहाँ पर HDFC Bank की भी सर्विसेज आपके किसी नेरवाई सहर में देखने के लिए मिल जाती है इसलिए दोस्तो हमने यह दोनों बैंग सेलेक्ट किये हैं अब दोस्तो मान के चलिए आपको एक ऐसा अकाउंट ओपन करना है जिस यहाँ पर आपको HDFC Bank में कोई भी Zero Balance का अकाउंट देखने के लिए नहीं मिलता है दोस्तो अगर आप यहाँ पर HDFC Bank में अपना अकाउंट ओपन करवाने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको मिनिमम 25 रुपए से अपना सेविंग अकाउंट ओपन करना होगा और वो 25 300 रुपए भी आपके अकाउंट से इंसरेंस के नाम पर काट ले जाएंगे इसलिए दोस्तो आपको यहाँ पर अपनी नीड के गोडिंग कोई भी एक बैंक सेलेक्ट करना है दूसरा दोस्तो जो यहाँ पर सबसे जादा लोगों के मन में ख्याल लाता है कि हम यहाँ पर कि सिर्फ वही पैसे आपके अकाउंट से काड़ता है जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा जरूरी होते हैं मानगे चलिए आपने एसवी बैंक में कोई अपना बीमा ले रखा है कोई इंसरेंस ले रखा है तो आपके वो पैसे आपके अकाउंट से कट जाएंगे एंड मानगे आपको छोटी से छोटी सर्वीसिस के नाम पर बहुत ज़्यादा चार्जिस आपसे वज़ूर ले जाते हैं मानगे चलिए आप यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट में जो आपको यहाँ पर SMS मिलते हैं उसके भी आपसे लगबग 150 रुपए तक चार्जिक किये जाते हैं ज दोस्तों यहाँ पर तीसरा जो सबसे बड़ा आपके मन में यहाँ पर सवाल रहता है कि सर हमें यहाँ पर सर्वीसिस किस बैंक में बैटरे मिलेगी तो दोस्तों नो डाउट यहाँ पर जो विन होता है वो है दोस्तों HDFC बैंक क्योंकि HDFC बैंक प्राविट सेक्टर का पूल जीरो है तो कि इसमें यहाँ पर अकाउंट होल्डर इतने ज़ादा है और वहाँ पर जो आपको करमचारी काम करने वाले मिलते हैं वो दोस्तो बहुत ज़ादा कम है इसलिए दोस्तो यहाँ पर आप मान के चलिए एक करमचारी के पर जिदने भी यहाँ पर State Bank को इंडिया की ब्रांच है वहाँ पर दोस्तो एक करमचारी हजारो कस्टूमर को हैंडल करता है इसलिए दोस्तो इस्टेट बैंक में अगर आप कोई भी काम करवाने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपको लंबी लंबी लाइनों में लगना होता है और काफी बार आपको बोला जाता है कि आप लंच के बाद आना या फिर इस टाइम के बाद आना यानि कि आपको वहाँ पर परिसान के जाता है उसी के opposite side में अगर आप यहाँ पर private bank की तरफ जाते हैं यानि कि HDFC bank की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर आपका जो काम है वो आपका within a minute हो जाता है आप यहाँ पर कुछ भी काम करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपका काम within a minute यहाँ पर complete कर ले जाएगा इसलिए दोस्तों आप यहाँ पर अगर एक better bank आप चाहते हैं जिसमें आपका time बिल्गुल भी ना लगे तो आप private sector में जा सकते हैं अगर आपको अपने charges बचाने हैं तो आप यहाँ पर government sector में जा सकते हैं अब दोस्तों fourth यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल सभी के मन में चलता है कि सर हमें यहाँ पर जो banking के product होते हैं वो यहाँ पर सबसे पहले किस bank की तरफ से offer के जाते हैं तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आप यहाँ पर किसी भी bank में अपना account open कराते हैं चाहे फिर वो government bank हो या पर private bank हो तो वो bank दोस्तों आपको कोई भी services अगर आपको provide कराता है तो वो दोस्तों आपको provide कराता है आपके transaction के base पे मानगे चलिए आप अपने bank account में भर भर के transaction करते हैं आप यहाँ पर लाखो रुपया का transaction daily basis पे करते हैं तो आपको यहाँ पर government bank भी and private bank भी अपने जो product होते हैं वो यहाँ पर सबसे पहले offer करता है लेकिन दोस्तों product को offer करने के मामले में आपको यहाँ पर private bank सबसे अवल देखने के लिए मिल जाता है मानगे चलिए आप अपना account HDFC bank में open कर लेते हैं ओपन करने के बाद आप वहाँ पर अपने account में भर भर के transaction भी करते हैं तो आपको यहाँ पर HDFC bank में जो है pre approved personal loan का offer credit card का offer जिसकी apply link आपको video description मिल जाएगी वहाँ से जाके आप यहाँ पर HDFC bank का card apply कर सकते हैं आपको यहाँ पर जो credit card का offer होता है वो भी यहाँ पर एकदम से मिल जाता है और भी तरह कि जो दोस्तो services होती हैं वो आपको यहाँ पर सबसे पहले मिलने सुरू हो जाती हैं लेकिन दोस्तो उसी के comparison में अगर आप government bank में account open करा कर बर भर के transaction भी करते हैं तो वहाँ पर दोस्तो आपको services तो मिलती हैं लेकिन आपको एक-दो साल तक पहले transaction करने होते हैं तभी आपको government bank की तरफ से pre-approved personal loan, credit card, house loan, card loan और other services आपको offer की जाती हैं तो आप दोस्तो अगर आपके इतना patience हैं कि आप यहाँ पर एक-दो साल का wait कर सकते हैं तो आप यहाँ पर ज़रूर government bank की तरफ से जा सकते हैं अब दोस्तो एक जो यहाँ पर सबसे बड़ा ख्याल सभी के मन में चलता है कि सर हम यहाँ पर मान के चलिए अगर हम यहाँ पर कोई भी loan करवाते हैं चाहे तिरह हम government bank में करवाएं या पर private bank में करवाएं तो हमें यहाँ पर interest rate कि इस bank में कम देखने के लिए मिल जाता है तो उसी के opposite side अगर आप HDFC bank में अपना account open कराकर personal loan करवाते हैं तो वहाँ पर आपको up to 18% का interest rate देखने के लिए मिल जाता है जो दोस्तो बहुत ज़्यादा high है तो दोस्तो यहाँ पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन सा bank आपके लिए better निकल के आता है दोस्तों मैंने आपसे government bank versus private bank के hidden charges, benefits and bank की तरफ से जो आपको pre-approids offer आते हैं उनके बारे में बात कर लिए है अब दोस्तों आप यहाँ पर अपने need के recording अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको अपना saving account की इस bank में open करना चाहिए और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ current time में our SB bank का credit card and HDFC bank का credit card बर-बर के approve किये जा रहे हैं तो अगर आप भी अपने यह दोनों credit card बनवाना चाहते हैं तो इन दोनों credit card की apply link आपको वीडियो के description में मिल जाएगी वहाँ से जाकर आप अपने credit card के लिए apply कर सकते हैं definitely आपका card 100% approve हो जाएगा I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को आपको पसंद आई वीडियो को लाइक करके सभी की साथ share कर दीजिए और अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नहीं है तो चैनल को जूट सब्सक्राइब कर लीजिए हम आपसे मिलेंगे फिर्गी जिन फिर्गी जी वीडियो में तब तक के लिए जैहिन